हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए SSC MTS के क्लास में। आज के SSC mts के क्लास में दोस्तों हम टॉप 50 जीके जीएस लेकर आए हैं। टॉप 50 जीके जीएस जरूर देखें आप। 50 परसेंट में से 35 से ज़्यादा क्वेश्चन सही करके बताइए। बिल्कुल एग्जाम वाला प्रश्न है, यही प्रश्न आपके पेपर में छपेगा, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। जितने भी दोस्त देख रहे हैं सभी से रिक्वेस्ट है, एक से लेकर पूरे 50 क्वेश्चन याद कर लो, यही क्वेश्चन आपके पेपर में आने वाले हैं। एग्जाम डेट भी आपका अक्टूबर से है, तो जितने भी दोस्त वीडियो को देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए रोजाना SSC mts की क्लासेस देखने के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन।
वीडियो को लाइक के साथ कंटिन्यू कीजिएगा और लाइक करने के साथ साथ वीडियो को शेयर भी कर देना और पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, केमोथेरेपी किस बीमारी का इलाज के लिए प्रयोग की जाती है? Chemotherapy is used to treat which disease. आप सभी को साथ साथ में हर क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। लास्ट में सभी के कमेंट पढ़ता हूं, तो सभी कमेंट जरूर कीजिएगा हर क्वेश्चन का। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कैंसर। अगर आप ऑप्शन बी कर रहे हैं आंसर तो आपका आंसर सही है। केमोथेरेपी जो है वो कैंसर बीमारी का इलाज करने के लिए प्रयोग की जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विंग्स ऑफ फायर पुस्तक के लेखक कौन थे? Who was the author of the book Wings of Fire? Wings of Fire पुस्तक के लेखक थे ए पी जे अब्दुल कलाम। अगर आपने आंसर ऑप्शन बी किया है इस क्वेश्चन का तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। सभी को आंसर करना है कमेंट बॉक्स में। अगला क्वेश्चन, तुलसीदास किसके समकालीन थे? Tulsidas was a contemporary of whom. तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे हैं, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। अगर आप आंसर अकबर के साथ कर रहे हो तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। तुलसीदास जो है ये अकबर के समकालीन थे, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, ये हूबहू क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, इसलिए वीडियो को स्किप मत करना, पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। अगला क्वेश्चन है, ईटानगर किस राज्य की राजधानी है? Itanagar is the capital of which state. चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे हैं, बताइए क्या आंसर होगा। अगर आप आंसर अरुणाचल प्रदेश कर रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। ईटानगर अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है। असम की बात करें तो असम की राजधानी दिसपुर है, सिक्किम की राजधानी गंगटोक है, मणिपुर की राजधानी है इम्फोल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, शिमला समझौता किस वर्ष में हुआ था? In which year was the Shimla agreement sign. देखिए जो शिमला एग्रीमेंट है ना, ये 1972 में हुआ था और ये इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हुआ था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय एकता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? National unity day is celebrated on which date. क्या आंसर होगा बताइए फटाफट से कमेंट बॉक्स में।
अगर आप आंसर कर रहे हो 31 अक्टूबर तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। नेशनल यूनिटी डे हम सेलिब्रेट करते हैं 31 अक्टूबर को, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। 31 मई को विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सम्राट कौन था? Who was the last Mughal emperor to sit on the peacock throne? मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सम्राट जो है वो मोहम्मद शाह था। ऑप्शन बी जो भी आंसर किए हैं उन सभी का आंसर बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में पहली बार एशियाई खेलों का जो आयोजन है वो किस वर्ष में हुआ था? In which year was the Asian Games organised for the first time in India? जो भारत में पहली बार एशियाई खेलों का आयोजन हुआ था वो 1951 में हुआ था और कहाँ पे हुआ था तो आप कहोगे ये हुआ था दिल्ली में। तो आपका आंसर ऑप्शन सी होगा सही। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, कुंडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर स्थित है? Where is the Kudankulam nuclear power plant located? Kudankulam परमाणु ऊर्जा संयंत्र की बात हो रही है। अगर आप आंसर कर रहे हैं तमिलनाडु तो आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, डलहौजी पर्वतीय अवस्थित है कहाँ पे? डलहौजी हिल्स इज लोकेटेड, तो ये आपका जो पर्वतीय है ये हिमाचल प्रदेश में अवस्थित है। जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है, कुतुबुद्दीन ऐबक किस वंश का शासक था? Qutubuddin Aibak was the ruler of which dynasty? बात हो रही है कुतुबुद्दीन ऐबक की, तो ये गुलाम वंश का शासक था और गुलाम वंश का संस्थापक भी कुतुबुद्दीन ऐबक को ही कहा जाता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, होमो सेपियंस किसका वैज्ञानिक नाम है? Whose scientific name is Homo sapiens? Homo sapiens जो है ये ह्यूमन यानी कि मानव का वैज्ञानिक नाम है। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन डी किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, हमारे संविधान में आपातकालीन का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? The provision of emergency in our constitution has been taken from the constitution of which country? तो जो हमारे संविधान का आपातकालीन का प्रावधान है ये हमने बोरो किया है जर्मनी से। तो अगर आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन सी को तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका किस वर्ष स्वतंत्र हुआ? In which year did Sri Lanka became independent? सभी जो हमारे नेबर कंट्रीज हैं वो कब आज़ाद हुए थे ये पता होना चाहिए क्योंकि बार बार पूछा जाता है। श्रीलंका की बात हो रही है तो 1948 में ये आज़ाद हुआ था। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, सात से नीचे पीएच मान रहने पर पदार्थ क्या होगा? If the pH value is below seven the substance will be. तो सात से नीचे है पीएच मान तो वो क्या होगा? एसिडिक, अम्लीय होगा। अगर सात से ज़्यादा है पीएच मान तो एल्कलीन यानी कि क्षारीय होगा। अगर वो सात ही है, ना सात से कम ना सात से ज़्यादा, अगर वो सात है तो वो न्यूट्रल यानी कि उदासीन होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है? बात हो रही है डब्ल्यूटीओ की। Where is the headquarters of World Trade Organization located? तो इसकी स्थापना 1995, 1995 में हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। उन्नीस सौ पंचानवे से पहले इसको गेट के नाम से जाना जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? Who is called queen of Arabian Sea? Queen of Arabian Sea ये कोचीन को कहते हैं। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन सी किया है उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन, भारत में चिपको आंदोलन की शुरुआत कहाँ हुई थी? Where was the Chipko movement started in India? Chipko आंदोलन की शुरुआत उत्तराखंड में हुई थी। तो जिन्होंने भी आंसर किया है ऑप्शन सी को, उनका आंसर बिल्कुल सही है। दोस्तों वीडियो को जिसने भी अभी तक लाइक नहीं किया है तो पहले वीडियो को आप लाइक कर दें और शेयर भी कर दें अपने सभी फ्रेंड्स तक इस वीडियो को पहुंचाने के लिए। ऐसा ही वीडियो रोजाना सबसे पहले देखना चाहते हैं तो इस चैनल को परमानेंटली चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए रोजाना वीडियो देखने के लिए। अगला क्वेश्चन, तेल एवं प्राकृतिक गैस लिमिटेड यानी कि ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ पे है? Where is the headquarter of oil and natural gas limited ONGC located? तो ये आपका देहरादून में स्थित है। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन सी किया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। सभी आंसर जरूर कीजिए कमेंट में, सभी के आंसर लास्ट में पढ़ूंगा कमेंट में। अगला क्वेश्चन है, दबाव बढ़ने पर ध्वनि की गति पर क्या प्रभाव पड़ता है? What is the effect on the speed of sound as pressure increases? तो क्या होगा, इस पर कोई इफेक्ट हमें दे-, नहीं देखने को मिलता है, तो आंसर हो जाएगा कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। Option C is the right answer. Next question देखते हैं, निम्नलिखित में से क्या एक आनुवंशिक रोग है? Which of the following is a genetic disease? देखिए हीमोफीलिया, वर्णांधता और टर्नर सिंड्रोम, ये तीनों ही क्या हैं? आनुवंशिक जेनेटिक डिजीज हैं। तो जो हमारा आंसर होगा वो होगा ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी। अगर डाउन सिंड्रोम भी इसमें जोड़ दूं वो भी क्या है, एक आनुवंशिक रोग ही है। ये तीनों ही आनुवंशिक रोग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार बैटरी में किस एसिड का प्रयोग किया जाता है? Which acid is used in car battery? Car battery में हम सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि बात हो रही है एच टू एस ओ फोर की, सल्फ्यूरिक एसिड का यूज करते हैं। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? In which year was the World Health Organization established? W H O की स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 को। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। और इसका हेडक्वार्टर भी जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और डब्ल्यू टी ओ का भी हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अगला क्वेश्चन है, हवाई जहाज उड़ने के लिए कौन सा मंडल उपयुक्त होता है? Which circle is suitable for flying an aeroplane? Aeroplane के उड़ने के लिए जो उपयुक्त मंडल है वो है समताप मंडल। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। क्यों होगा उपयुक्त ये मंडल? क्योंकि यहाँ का टेम्परेचर क्या होता है, वो समान रहता है। अगला क्वेश्चन, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? Nathula pass is located in which state? बात हो रही है यहाँ पे नाथुला पास की, तो ये लोकेटेड है सिक्किम में। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन सी किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य राज्यसभा में नामित किए जाते हैं? How many members are nominated by the president of the Rajya Sabha? तो यहाँ पे देखिए, राष्ट्रपति के द्वारा 12 सदस्यों को राज्यसभा में जो है ना नोमिन, नामित किया जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ग्रह का नाम रोमन देवता पर आधारित है? The name of which planet is based on the Roman god. जो रोमन देवता है इस पर आधारित जो ग्रह है ना वो बृहस्पति जुपिटर है। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पारादीप बंदरगाह है किस राज्य में स्थित है? Paradip port is located in which state? तो ये आपका लोकेटेड है ओडिशा में। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन डी किया है उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन, दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? Which is the longest river of South India? South India की जो लॉन्गेस्ट रिवर है वो गोदावरी है। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन ए किया है उनका आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? Saina Nehwal is related to which sports? इनका संबंध बैडमिंटन से है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, सूरत किस नदी के किनारे पे स्थित है? Surat is situated on the bank of which river? तो सूरत आपका ताप्ती नदी के किनारे पे बसा हुआ है। जिन्होंने भी ऑप्शन बी आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? What is the shortest distance of clear vision? जो स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी है वो 25 सेंटीमीटर होती है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पॉपिंग क्रीज शब्द का संबंध किस खेल से है? The term called popping crease is related to which sports? तो पॉपिंग क्रीज का संबंध है क्रिकेट के खेल से। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन डी को दिया है उन सभी का आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट होगा।
अगला क्वेश्चन, मूल संविधान में अनुसूचियों की संख्या कितनी थी? What was the number of schedules in the original constitution? जब संविधान बना था, मूल संविधान के समय अनुसूचियों की संख्या केवल आठ थी। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। वर्तमान में कितने शेड्यूल हैं? ट्वेल्व, बारह अनुसूची हैं वर्तमान में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान संशोधन का संबंध संविधान के किस भाग में है? Which part of the constitution deals with the amendment of the constitution? क्या होगा बताइए इसका राइट आंसर। देखिए दोस्तों, संविधान संशोधन की बात हो रही है तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये प्रक्रिया हमने किस देश से लिया है। संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है हमने दक्षिण अफ्रीका देश से लिया है। और ये जो है ना किस अनुच्छेद में है, तो ये आपका जो प्रक्रिया है ये वर्णित है आर्टिकल 368 अनुच्छेद 368 में। और हमसे पूछा है भाग कौन सा है, तो भाग है 20। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, राज्यपाल के द्वारा जारी अध्यादेश की अधिकतम अवधि कितनी होती है? ठीक है, what is the maximum duration of an ordinance issued by the governor? राज्यपाल के द्वारा जारी अध्यादेश की जो अधिकतम अवधि है वो छः महीने की होती है। तो अगर आप आंसर ऑप्शन सी कर रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन, लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव न्यूनतम कितने सदस्य द्वारा समर्थित होता है? The non no confidence motion in the Lok Sabha is supported by the minimum number of members. अगर 50 सदस्य है ना तो लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव न्यूनतम 50 सदस्य जो है उनके द्वारा समर्थित होता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, देवप्रयाग की नदियों का संगम है। देखिए देवप्रयाग किन दो नदियों का संगम है ये पूछा है, तो भागीरथी एवं अलकनंदा दो नदियों का संगम है देवप्रयाग। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किसे प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स भी कहा जाता है? Who is also known as prince of pilgrims? इसे हिंदी में क्या बोलेंगे? तीर्थ यात्रियों का राजकुमार किसे कहते हैं? हेनसांग को कहा जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आदि ग्रंथ का संकलन किसने किया था? Who compiled the Adi Granth? Adi Granth का जो संकलन है ये गुरु अर्जुन देव ने किया था। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन ए किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट होगा। अगला क्वेश्चन, किसे भारतीय राष्ट्रवाद का जनक माना जाता है? Who is consider the father of Indian nationalism? भारतीय राष्ट्रवाद का जनक बाल गंगाधर तिलक जी को माना जाता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हरगोविंद खुराना को कृत्रिम जीन के संश्लेषण के लिए चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कब प्रदान किया गया था? तो इन्हें जो है ना नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था 1968, 1968 में। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। और पहले भारतीय नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले रविंद्रनाथ टैगोर थे, जिन्हें 1913 में गीतांजलि कृति के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, पेरिस्कोप किस सिद्धांत पर काम करता है? On what principle does the periscope work? Periscope की बात हो रही है तो ये रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश के परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, यूरिया किस में संश्लेषित होता है? जो यूरिया है ये लीवर, यकृत में संश्लेषित होता है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोहे पर किसकी परत चढ़ाना यशद लेपन कहलाता है? Placing a layer of dash on iron is called. यहाँ पे देखिए यशद लेपन की बात हो रही है तो जस्ता की जिंक की जब परत हम लोहे पर चढ़ा देंगे तो वो यशद लेपन कहलाता है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। इसे हम इंग्लिश इंग्लिश में जो है ना गैल्वनीकरण बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड किसका वैज्ञानिक नाम है? What is the chemical name of calcium hypochlorite? Calcium hypochlorite की बात हो रही है तो ये ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा पर मानव भेजने वाला विश्व का प्रथम देश कौन सा था? अंतरिक्ष की बात नहीं हो रही है, चंद्रमा की बात हो रही है। Which is the first country in the world to send a man to the moon? तो ये है यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। अपोलो मिशन के तहत इन्होंने नील आर्मस्ट्रॉन्ग, आपको पता होगा, पहले व्यक्ति थे जो चंद्रमा पे गए थे, और यूएसए था चंद्रमा पर मानव भेजने वाला विश्व का प्रथम देश। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन, भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? Which is the least populated state in India? तो ये आपका सिक्किम हो जाएगा। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ग्रामोफोन का आविष्कार किसने किया था? Who invented the gramophone? Gramophone का आविष्कार थॉमस अल्वा एडिसन ने किया था। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। बल्ब का आविष्कार भी थॉमस अल्वा एडिसन ने ही किया था। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल सम्राट ने तंबाकू के प्रयोग पर प्रतिबंध लगा दिया था? Which Mughal emperor banned the use of tobacco? तंबाकू के प्रयोग पे प्रतिबंध मुगल बादशाह जहांगीर ने लगाया था। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आज का होमवर्क क्वेश्चन, रानीखेत नामक बीमारी किसके कारण से चलती है? Due to which the disease named Ranikhet runs. आपके ऑप्शन आपके स्क्रीन पे हैं, जिनको भी इसका आंसर मालूम है कमेंट बॉक्स में बताइए, और आपने 50 प्रश्नों में कितना स्कोर किया है वो भी कमेंट बॉक्स में बताइए।